दोस्तों whatsapp का तो सभी लोग यूज़ करते हैं, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम तब हो जाती है जब हमारी स्टोरेज भर जाए। और इसका सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि हमारे whatsapp में ऑटो डाउनलोड लगा होता है, जिसकी वजह से जब भी कोई हमें कोई वीडियो सेंड करता है, फोटो सेंड करता है, या फिर कोई डॉक्यूमेंट सेंड करता है, या फिर कोई वॉइस रिकॉर्डिंग सेंड करता है, वो ऑटोमेटिकली नेट ऑन होते ही डाउनलोड हो जाती है।
कुछ भी कुछ भी।
और बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी डाउनलोड हो जाती हैं जिनकी हमें ज़रूरत नहीं भी होती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने स्टोरेज को फुल होने से बचा सकते हैं, कैसे उसको डिलीट कर सकते हैं और कैसे आप ऑटो डाउनलोड को बंद कर सकते हैं। मैं हूं Muhd. Husain और आप देख रहे हैं TecHelper Husain चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर लें और घंटे का बटन जरूर दबा दें, इससे हमारी आने वाली इसी तरह की और वीडियोज आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो करना।
इसके लिए दोस्तों हमको आ जाना है अपने whatsapp एप्लीकेशन में और एक बार इसको प्ले स्टोर से अपडेट भी कर लेना है अगर अपडेट नहीं है तो। उसके बाद हम सिंपली यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे जो राइट साइड में टॉप कॉर्नर पर है। उसके बाद सेटिंग पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ से स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा स्टोरेज एंड डेटा का, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फर्स्ट में ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे मैनेज स्टोरेज का, आपको सिंपली इस पर भी क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको पता चलेगा कि आपकी मोबाइल में कितनी स्टोरेज है और whatsapp की वजह से कितनी स्टोरेज जो है आपकी भरी हुई है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है चैट्स, तो आप यहाँ चैट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या-क्या चैट्स यहाँ पर हैं। आप अगर इनको डिलीट करना चाहें तो सिलेक्ट ऑल करके या वन बाई वन करके इस तरह से आप इनको डिलीट भी कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे एक और फीचर आपको देखने को मिल जाता है, वो है यहाँ फिल्टर का, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आ गया है न्यूएस्ट, ओल्डेस्ट या लार्गेस्ट, यानी जो बड़ी फाइल है उस पर लार्गेस्ट आएगा, जो न्यूएस्ट है, जो नई फाइल्स आपकी आई हुई हैं, चाहे फोटो, वीडियोस, रिकॉर्डिंग्स कुछ भी हो, वो आपको यहाँ पे मिलेगा। ओल्डेस्ट जो ओल्ड है यानी दो तीन चार पाँच महीने पुरानी है, वो सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। या तो आप यहाँ सिलेक्ट ऑल पर क्लिक करके इनको डिलीट कर सकते हैं, या फिर आप वन बाई वन जो आपको चाहिए उसको रहने दें, बाकी को आप यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं। ये तो हो गया दोस्तों डिलीट का प्रोसेस। अब मैं आपको बताता हूं कि आप इसको बंद कैसे कर सकते हैं। उसके लिए आप बैक आ जाइए और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा मीडिया ऑटो डाउनलोड का। उसके बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, when using mobile data, अगर आप मोबाइल डेटा यूज कर रहे हैं तो क्या ऑटो डाउनलोड हो, फोटो ऑटो डाउनलोड हो, ऑडियो ऑटो डाउनलोड हो, वीडियोस ऑटो डाउनलोड हो या डॉक्यूमेंट्स ऑटो डाउनलोड हो, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सिलेक्ट करके रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सिंपली आप ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आएगा when connected to wifi, अगर आपका मोबाइल फोन वाईफाई से कनेक्ट हो जाए तो क्या-क्या मीडिया जो है वो डाउनलोड होना चाहिए आपके फोन में, फोटोज, ऑडियोज, वीडियोज, डॉक्यूमेंट्स, वो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जिन चीजों को आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे तो वही चीजें आपके मोबाइल फोन में डाउनलोड होंगी, अगर वो नेट से कनेक्टेड हैं आपके मोबाइल डेटा से या फिर वो वाईफाई से कनेक्टेड हैं। दोस्तों I hope दोस्तों ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा और ये जो ट्रिक मैंने आपको बताई है अब से पहले आपको नहीं पता होगी। ऐसी ही यूजफुल ट्रिक्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन जरूर दबा दें, इससे हमारी आने वाली इसी तरह की और वीडियोस और अपडेट्स आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।